ॐ शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरममाध्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीमभयदं जाढ्यान्धकारपहं हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदं बुद्धिप्रदां शारदम्। आप सभी को मेरा प्रणाम। आज माता सरस्वती पूजा के बारे में जानेंगे। सरस्वती का अर्थ है विद्या वाणी की देवी, जिसका वाहन हंस है। सरस्वती की चार भुजाएं हैं। उनकी एक हाथ में बीना, दूसरे में जपमाला, तीसरे में पुस्तक, चौथे में कमल का पुष्प है। माता सरस्वती को संगीत शास्त्र की अधिष्ठात्री देवी कहा गया है। ताल, स्वर, राग, रागिनी इनकी देन माना जाता है। माता सरस्वती जी की पूजा करने से ज्ञान की प्राप्ति होती है। माँ सरस्वती अपने भक्तों के जीवन का अंधकार और अज्ञानता दूर करके उन्हें दिव्य प्रकाश और ज्ञान की ओर ले जाते हैं। माता सरस्वती को विद्या और बुद्धि की देवी भी कहा गया है। माँ सरस्वती की कृपा से संसार के समस्त मानव कुल को बुद्धि की विकास होती है। माँ सरस्वती सूक्ष्म और अदृश्य रूप में मनुष्य की जीभा पर विराजित है। जिस समय जिह्वा पर सरस्वती का वास होता है, उस समय कही गए बात शब्द हमेशा सत्य होते हैं। विशेष हिंदू धर्म में व्यक्ति की परिपूर्णता तथा जीवन की सर्वांगीण विकास के लिए सोलह संस्कार प्रधान है। इस सोलह संस्कारों में अक्षर अभ्यास और माँ सरस्वती की पूजा, जिह्वा पर ओम उच्चारण करके ज्ञान की शुरुआत होती है। उनकी उपासना और हमारी मेहनत से जीवन में सफल होकर राष्ट्र में मान, सम्मान, यशकीर्ति, मनोबल, ऐश्वर्य बढ़ता है। जीवन के हर कदम पर समस्या का सामना करने के लिए माँ सरस्वती की ज्ञान शक्ति और विवेक शक्ति से उसका निवारण होता है। आज का विषय संपन्न हुआ।